तीन साल तीन महीना सत्रा दिन और एक तालिस पारियों के लंबे इंतजार के बाद बिराट कोली टेस्ट किरकेट का 28 बस सतक लगाते हैं बारा सो चार दिन का लंबा इंतजार खतम होता है और भारतिय टीम का किंग वाफ़ी करता है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी दर्शकों का एक कहानी है उस इंतजार की जो पूरा देश लगबख साड़े तीन सालों से कर रहा था एक कहानी है उस खिलाडी की जो अपने हेटर्स को मुह से नहीं बलकि अपने बल्ले से जबाब दिन में भी स्वास रखता है 22 नवंबर 2019 इडन गार्डन का वो मैतान जहां बिराट कोहली ने बांगलादेश के खिलाब 27 वा टेस्ट सतक बनाया था जहां बिराट कोहली ने 136 रनों की सतक ही अपारी खेली थी इसके बाद बिराट कोहली के बल्ले ने तहार ना बंद कर गिया इसके बाद बिराट कोहली ने बहुत कुछ सहिन किया और चुप-चप सहिन करता रहा और बिराट कोहली का फॉर्म एकदम से चला गया बिराट कोहली अंदर और बाहर आती हुई गेनों पर एज़ दे कर आउट हो रहे थी बिराट कोहली ने साल 2020 में कुल 6 इनिंग्स खेली जिसमें से कुल 1 अर्ध से तक उनकी बल्ले से आया साल 2021 और 22 में कोहली ने कुल 30 इनिंग्स खेली जिसमें से कोहली के बल्ले से कुल 5 अर्ध से तक निकले और 801 रन आये आलम कुछ हिस्परकार था कि बिराट कोहली के नाम से जो गिंदबाज धर-धर कापा करते थे अब वो गिंदबाज कोहली को एक मामुली खिलाडी मनने लगे थे हर जगाए किरकेट पंडित बिराट कोहली का मजाग बना रहे थे जिनने फ्रेंट फुट और बैक फुट में भी अंतर पता नहीं था अब वो लोग भी बिराट कोहली की बैटिंग की नसियत दे रहे थे लेकिन कहते हैं ना कि जब नर्गिस हजारों साल अपनी बेनूरी पे रो लेती है तब बड़ी मुश्किल से चमन में पैदा होता है दीदाबर भारत बनाम ऑस्टेलिया वाडर गावस का ट्रॉफी का वो आखरी मुकाबला भारतिय टीम ने पिछले दो मुकाबले को जीत लिया था और एक मुकाबला ऑस्टेलियन टीम के हाथ भी लग चुका था 9 मार्च साल 2023 भारतिय टीम का चौथा टेस्ट मैच एहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में सुरू होता है भारतिय टीम को टौस हार कर पहले गेंद बाजी करनी पड़ती है और शलिया पहले बल्ले बाजी करते हुए 480 रन बनाती है जिसमें उस्मान खुआजा और कैमरान गिरीन का सतक सामिल होता है भारतिय टीम के सामने 480 रनों का बड़ा टोटल था रोहिस सर्मा और सुमन गिल पारी की सुरुवात करते है सभी दर्शकों की उम्मीदा रोहिस सर्मा से थी कि आज उनका कप्तान भारतिय टीम को एक बड़ी पारी देगा लेकिन रोहिस सर्मा 35 रनों के स्कूर पर मैथ्य कुहने मन की गेन पर लवुजेंज के हाथों कैच आउट होज गए और भारतिय टीम की उम्मीदा पुजारा भी 42 रनों के स्कूर पर आउट होए अब भारतिय टीम की मुश्किलें बढ़ जाती है लेकिन तभी मैदान में इंट्री होती है उस किंग की उस किंग की जो टेस्ट पॉर्मेट में साड़े तीन सालों से खामोस था लेकिन सभी को भरोसा था कि आज मैदान में बिराट कोहली नहीं बल्कि संकट मोचन बिराट कोहली उतरे है बिराट कोहली सुमन गिल के साथ अपनी पारी शुरुआत करते हैं जो कि पहले ही सतक जड़ चुके थे लेकिन 128 रने को स्कूर पर सुमन गिल की सतकी अपारी खतम हो जाती है तब बिराट कोहली 32 रनों के स्कूर पर थे और टीम का स्कूर 245 रन पर 3 बिकेट हो जाता है लेकिन अभी 21 ओबर का खेल बांकी था चौथे दिन का खेल शुरू होता है बिराट कोहली 69 रनों पर नावाद थे और साथ में रवेंदर जड़ेजा भारतिय टीम अभी भी 111 ओबर रनों से पीछे थी जल्द ही जड़ेजा 28 रनों के स्कूर पर आउट हो जाते है तब बिराट कोहली 67 रनों के स्कूर पर थे नए बल्लेबाज स्रीकर भरत एक सांदार पारी की सुरुवात करते है और दोनों बल्लेबाज लंच तक पहुंचते है बिराट कोहली लंच तक 88 रन बना चुके थे तब टीम का स्कूर 362 रनों पर 4 विकेट था चौथे दिन का दूसरा सैसन सुरू होता है और कोहली अपनी पारी को फिर से आगे बढ़ातने लगते है दूसरी तरफ स्रीकर भरत भी सांदार पूल सौट लगा रहे थे बिराट कोहली धीरे धीरे अपने सतक की ओर बढ़ रहे थे जब बिराट कोहली अंठाउन बे रनों के स्कोर पर थे तब ही नेथन लाइन की एक गेंद पर स्रीकर भरत 44 रनों के स्कोर पर क्याच आउट हो जाते है एक तरफ भारतिय खिलाडियों के विकेटों का पतन हो रहा था बहीं दूसरी तरफ बिराट कोहली सतक की ओर बढ़ रहे थे 149 वे ओबर की दूसरी गेंद थी टीम का स्कोर 395 रन के स्कोर पर था और बिराट कोहली 99 रन के स्कोर पर खेल रहे थे बिराट कोहली फाइल लैक की तरफ एक सौट लगाते है और सिंगल रन लेकर अपने 28 वे टेस्ट सतक का अगास करते हैं और ये तीन साल तीन महीने और सत्रा दिनों का इंतजार तपस्या और तप इस सब कुछ खतम हो चुका था इस मैदान के चारों तरफ भूजती आवाज इस बात की गवाई ही दे रही थी कि सेर अपनी गुफा से बाहर आ चुका है इतरंगे को लहराते हुए फैंस जुक कर तालिया बजाते हुए भारतिय खिलाडी इस बात की गवाई ही दे रहे थे किर्केट की दुनिया का राजा अपने राज में वाफसी कर चुका है बिराट कोहली को छेस तरह गंबैक करते हैं कि आज विपकची कंगारू टीम के खिलाडी भी उनके स्वागत में तालिया बजा रहे थे बिराट कोहली अपने गले में पहने हुए लौकेट को छूंकर फिर से पारी की शुरुआत करते हैं और रनों की बारिस करने लगते हैं दूसरी तरह अक्सर पटेल भी अपना अर्षा तक पूरा कर लेते हैं जब टीम का स्कूर 495 में रनों की स्कूर पर था तब बिराट कोहली 150 रन पूरे कर लेते हैं और बढ़ जाते हैं एक और बड़े स्कूर की तरफ आज और श्रीलिन गेंद बस बस एक ही दुआ कर रहे थे कि किसी तरह आज का खेल समप्त हो जाए क्योंकि वो जानते थे कि आज बिराट कोहली को रोकना नामुम्किन है भारतिय टीम की तरफ से अकसर अस्बिन और उमेश यादब आउट हो चुके थे 178 वे ओवर की तीसरी गेंद पर बिराट कोहली का एक कैश ड्रॉफ हो जाता है तब बिराट कोहली 185 रनों की स्कूर पर थे लेकिन जल्द ही 189 वेर की 5 भी गेंद पर मर्फी की गेंद पर बिराट कोहली लवू जेंज के हाथों कैश आउट हो जाते है तब बिराट कोहली 186 रनों पर थे और 15 चौकों की मदद से 364 गेंदों में 186 रन बना कर पविलियन बापिस लोड़ जाते हैं यहाँ पर बिराट कोहली की एक सांदार पारी खतम हो जाती है लेकिन तब तक और बिराट कोहली एकाउन बेर रनों की लीड चड़ा चुके थे कोहली की इस पारी की बदौलत कुछ फैंस खुस तो कुछ फैंस दुखी भी थे खुस इसलिए कि 1204 दिन बाद टेस्ट सतक आता है और दुखी इसलिए कि कोहली अपने दोहरे सतक से चूक जाते है इसी के साथ भारतिय टीम की पारी 571 रनों के इसकूर पर खतम हो जाती है अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हूँ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और कोहली के लिए प्यारा सा कॉमेंट जरूर करें